यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया गया है, क्वेश्चन में दिया गया है कि दो पांचे एक साथ फेंके गए तो क्या संभावना है कि उन संख्याओं के आने की जिनकी कुल चार से कम हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, प्रोबेबिलिटी हमें कैलकुलेट करना है। तो प्रायिकता का फॉर्मूला क्या होता है, प्रायिकता का फॉर्मूला होता है अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम अपॉन में होता है कुल परिणाम। क्या होता है, कुल परिणाम। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले कुल परिणाम निकालेंगे। कितने डाइस हैं, दो पांचे हैं। कितने, दो पांचे हैं। जब दो पांचे हैं तो टोटल कुल परिणाम कितने निकल के आएंगे, देखो एक पांचे में देखो सिक्स की पावर टू, तो यहाँ से निकल के आएगा थर्टी सिक्स। कितने आएंगे टोटल परिणाम आएंगे, कुल परिणाम थर्टी सिक्स। अब उसके बाद में यहाँ पे क्या पूछा है, उन संख्याओं के आने की जिनकी कुल चार से कम हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, मान लो एक पांचे पे आता है एक, एक पांचे पे पहले वाले पे, और दूसरे वाले पे क्या आएगा, दूसरे वाले पे भी आएगा वन। अब इसके बाद में मान लो पहले पांचे पे आएगा वन और दूसरे वाले पांचे पे आएगा क्या, टू। तो देख रहे हैं आप यहाँ पे वन और वन दो हो रहा है, और वन और टू का योग कितना हो रहा है, वन प्लस टू का ऐड हो रहा है कितना, थ्री। अब इसके बाद में क्या आएगा, मान लो पहले पांचे पे आएगा क्या, टू, और दूसरे पांचे पे क्या आएगा, दूसरे वाले पांचे पे आएगा वन। तो इनका क्या हो रहा है देखो, टू प्लस के वन इक्वल थ्री। तो क्वेश्चन में क्या पूछा है, जिनका कुल, कुल का मीन्स है इन, इन दोनों का ऐड क्या हो, चार से कम हो। देखो जब वन प्लस का वन ऐड किया तो चार से कम आया दो, इसके बाद में वन प्लस टू का ऐड किया तो आया थ्री, और जब टू और वन का ऐड किया तो आया थ्री। तो यहाँ पे इस प्रकार से टोटल कितनी कंडीशन हो गई, अनुकूल परिणाम हो गए, कितने हो गए अनुकूल परिणाम हो गए थ्री। अनुकूल परिणाम की कुल संख्या कितनी हो गई, थ्री हो गई। कितनी, थ्री। एक कंडीशन, दूसरी कंडीशन और तीसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन क्योंकि यहाँ पे इन दोनों का कुल क्या होना चाहिए, चार से कम होना चाहिए। अब देखो जब अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी हो गई, थ्री हो गई, और कुल परिणाम कितने आ गए, कुल परिणाम आ गए छत्तीस। कितने आ गए, छत्तीस।
तो आप देखो तीन से छत्तीस कितनी बार कैंसिल होगा, तीन से छत्तीस होगा कितनी बार, बारह बार कैंसिल होगा। कितनी बार, बारह बार। तो इस हिसाब से इसका आंसर आएगा वन बाई बारह। कितना आएगा, वन बाई बारह, बॉम्बे हो जाएगा बी, वन बाई बारह। इसमें हम लोगों को प्रायिकता का फॉर्मूला याद रखना है। प्रायिकता इक्वल टू होती है अनुकूल परिणाम अपॉन कुल परिणाम। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, देखो मित्रों, इस क्वेश्चन में भी आपको क्या दिए हैं, दो पांचे दिए हैं, दो पांचे दिए हैं। क्या संभावना है कि उन संख्याओं के आने की जिसका कुल कितना हो, दो हो, जिसका टोटल कितना हो, दो हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, टोटल निकालेंगे कि टोटल परिणाम कितने होंगे, टोटल रिजल्ट आएंगे कितने आएंगे, टोटल सिक्स की पावर टू, तो यहाँ से निकल के आएंगे छत्तीस। अब इसके बाद में उन संख्याओं के आने की संभावना जिनका कुल कितना हो, दो हो, तो हम लोग अनुकूल परिणाम किस प्रकार से निकालेंगे, अनुकूल परिणाम हम लोग कैलकुलेट करेंगे कैसे, देखो मित्रों, यहाँ पे हम क्या करेंगे, जिसका मान लो पहले पांचे पे एक आए, फिर उसके बाद में दूसरे वाले पांचे पे भी एक आए, तो कितना होना चाहिए, कुल दो होना चाहिए। जब इन दोनों को हम लोग ऐड करेंगे, वन प्लस वन कितना आ रहा है, दो आ रहा है। इस कंडीशन को फॉलो कर गया, केवल एक ही कंडीशन होगी। अब इसके बाद में और संख्याएं आएंगी ना, वन टू टू वन, वे सभी दो से ज़्यादा होगा। मान लो वन टू है, वन टू, तो इसका ऐड करेंगे ना, वन पहले वाले पांचे पे वन आया उसको उछाला, तो दूसरे वाले पांचे पे आया टू, तो वन और टू का ऐड करेंगे ना कुल, तो कितना आएगा, थ्री आएगा। कितना आएगा, थ्री। अब उसी प्रकार से देखो और अदर संख्याएं आएंगी तो इस कंडीशन को क्या नहीं करेंगी, फॉलो नहीं करेंगी, इसलिए हम क्या करेंगे, इन चीज़ों को नहीं लेंगे। जो और है ना, जो वन वन के अलावा और उनको हम लोग नहीं लेंगे। अब इसके बाद में इसका प्रोबेबिलिटी का क्या फॉर्मूला होता है, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है पी इक्वल क्या होता है, अनुकूल परिणाम। अनुकूल परिणाम की कंडीशन की संख्या कितनी है, वन है, केवल एक ही कंडीशन आई है वन वन, तो वन अपॉन और टोटल परिणाम कितने हैं, टोटल कंडीशन की संख्या आई है छत्तीस, दो पाँचों को उछाला गया है, तो इसका आंसर होगा वन बाई थर्टी सिक्स, एक बटे छत्तीस, तो इसका ए आंसर हो जाएगा। क्या होगा, एक बटे छत्तीस। यह क्वेश्चन भी एमपी पुलिस में आया हुआ है दो हज़ार सोलह में। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, दो पाँचों को उछाला गया, जब दो पांचों को उछाला जाएगा एक साथ तो यहाँ पे देखो टोटल परिणाम क्या होंगे, टोटल कंडीशन कितनी बनेगी, टोटल टोटल परिणाम होंगे कितनी, सिक्स की पावर टू इक्वल थर्टी सिक्स। अब इसके बाद में क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, उन संख्याओं के आने की जिनका कुल कितना हो, छः होना चाहिए। कितना होना चाहिए, सिक्स। अब देखें इस कंडीशन को कौन कौन फॉलो करता है, कितनी कंडीशन बनेगी। देखो यदि एक पांचे पे आए पहले वाले पे वन और दूसरे वाले पे आए पाँच, तो इन दोनों का ऐड कितना हो रहा है, वन और प्लस फाइव कितना हो रहा है, सिक्स। अब इसके बाद में देखो मान लो पहले वाले पांचे पे आए फाइव, दूसरे वाले पे आए वन, तो इन दोनों का ऐड, इन दोनों का क्या है, सम कितना हो रहा है, इन दोनों का जोड़ वो भी सिक्स हो रहा है। अब इसके बाद में मान लो पहले वाले पांचे पे आए टू और दूसरे वाले पांचे पे आए कितना आए फोर, तो इन दोनों का ऐड भी सिक्स हो रहा है। अब इसके बाद में चौथी कंडीशन बनेगी, यदि पहले वाले पांचे पे आए फोर और दूसरे वाले पांचे पे आए टू, तो ये चार और दो कितना होगा, छः होगा। अब इसके बाद में एक और कंडीशन बनेगी, पहले वाले पांचे पे आए तीन और दूसरे वाले पांचे पे आए तीन, तो इस प्रकार से कितनी कंडीशन बन जाएंगी, एक दो तीन चार और उसके बाद में पाँच, पाँच कंडीशन बन गई। टोटल कितनी कंडीशन बन गई, पाँच। अनुकूल कंडीशन कितनी बन गई, पाँच बन गई। अनुकूल परिणाम कितने हो गए हम लोगों के पास, पाँच हो गए, पाँच। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, प्रोबेबिलिटी का क्या फॉर्मूला होता है, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है P equal अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम कितने हैं, फाइव अपॉन टोटल परिणाम, टोटल कितने आ गए थर्टी सिक्स। टोटल हम लोगों ने पहले ही कैलकुलेट कर लिए तो फाइव अपॉन थर्टी सिक्स। तो इसका क्या होगा, फाइनल आंसर आएगा फाइव अपॉन थर्टी सिक्स। क्या आएगा, फाइव अपॉन थर्टी सिक्स। तो इसका ए आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए। इस हिसाब से ऑप्शन के हिसाब से इसका आंसर होगा फाइव अपॉन थर्टी सिक्स, पाँच बटे छत्तीस। अब इसके बाद में अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा गया है, एक पांसा फेंका जाता है, केवल एक पांसे को फेंका जाता है। जब एक पांसे को फेंकेंगे तो उसमें टोटल रिजल्ट कितने बनेंगे, सिक्स की पावर वन, तो टोटल बनेंगे सिक्स। टोटल कंडीशन कितनी बनेंगे, टोटल परिणाम बनेंगे, टोटल कंडीशन बनेंगी सिक्स। अब इसके बाद में आप देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्या संभावना है कि संख्या चार आए। देखो ये छह कंडीशन कौन कौन सी होती हैं, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। ये छह कंडीशन आती हैं, छह परिणाम आते हैं हम लोगों के। अब देखो क्वेश्चन में पूछा है क्या संभावना है कि संख्या चार आए, तो देखो संख्या चार केवल एक ही बार आती है, कितनी बार, एक बार। तो देखो अनुकूल कंडीशन की संख्या कितनी होगी, अनुकूल परिणाम केवल एक कंडीशन होगी, कितनी? चार। चार, केवल एक कंडीशन है चार, केवल एक बार आ रहा है, कितनी बार? एक बार। चार आ रहा है, कितनी? एक बार आ रहा है, चार एक बार। तो आपको क्या करना है, टोटल आप प्रोबेबिलिटी निकालोगे ना, प्रायिकता, तो क्या है, एक बार आ रहा है तो one upon six, total condition कितनी है सिक्स, टोटल परिणाम हो गए छः, तो एक बटे छः, तो इसका सही आंसर क्या होगा, सी होगा। कितना? एक बटे छः। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, दो पांसे एक साथ फेंके गए हैं। क्या दो पांसे? जब दो पांसों को एक साथ फेंकेंगे तो इसका क्या निकलेगा, टोटल कंडीशन कितनी होंगी, टोटल परिणाम हम लोगों के होंगे सिक्स की पावर टू इक्वल कितना आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। कितना आएगा, थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे क्या निकालना है कि संख्याओं का कुल योग कितना होना चाहिए, बारह होना चाहिए। संख्याओं का कुल योग कितना होना चाहिए, बारह होना चाहिए। तो जब बारह कब आएगा, मान लो पहले वाले पांसे पे सिक्स आए, उसको उछालें, पहले वाले पांसे को और दूसरे वाले पांसे को उछाला, तो जब पहले वाले पांसे को उछाला तो उस पर आ जाए सिक्स। अब इसके बाद में जब दूसरे वाले पांसे को उछाला दोनों को, तो इस पर भी आ जाए सिक्स। तो इन दोनों का ऐड कितना होगा, बारह होगा। सिक्स प्लस के सिक्स इक्वल आएगा कितना, बारह। जो इसमें कंडीशन दी है ना, संख्याओं का कुल बारह आ जाए योग, तो यहाँ पे कितना आ रहा है, एक बार आ रहा है, एक। यह रिजल्ट केवल एक बार आ रहा है। अब इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, प्रोबेबिलिटी का क्या फॉर्मूला होता है, प्रोबेबिलिटी का पी बराबर होता है अनुकूल कंडीशन की संख्या। अनुकूल कंडीशन कितनी है, वन। अब वन और अपॉन में क्या आएगा, टोटल परिणाम। टोटल परिणाम है थर्टी सिक्स, तो इसका आंसर आएगा वन बाई थर्टी सिक्स। क्या आएगा, वन बाई थर्टी सिक्स। तो इसलिए इसका डी ऑप्शन हो जाएगा एक बटे छत्तीस। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, देखो अगला क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन में क्या पूछा है, एक पांसा फेंका गया है, एक पांसे को, तो इसमें वह क्या कह रहा है, चार संख्या नहीं आने की क्या संभावना है। एक पांसे को फेंका गया है और चार नहीं आना चाहिए, तो इसकी संभावना, तो इसकी संभावना क्या है, चार संख्या नहीं आने की संभावना क्या है। तो आप लोगों पहले क्या करोगे, चार आने की संभावना निकाल दोगे, फिर उसको हम लोग वन में से माइनस कर देंगे। तो सबसे पहले आप क्या करें, एक पांसा है ना, तो टोटल कंडीशन कितनी होंगी, सिक्स की पावर वन इक्वल सिक्स होंगी। कितनी होंगी, सिक्स। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, जब चार संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी, चार संख्या आने की, चार संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी? केवल एक होगी, केवल एक ही बार तो आता है चार। जब एक बार चार आता है केवल एक बार, तो आप लोग केवल एक कंडीशन होगी। चार कितनी आता है? चार आता है एक बार ओनली। अब क्वेश्चन में देखो, अब इसका हम लोग क्या निकाल लेंगे? प्रोबेबिलिटी निकाल लेंगे। चार कितनी बार आता है? एक बार। देखो जब हम लोग इसकी प्रोबेबिलिटी निकालेंगे ना तो क्या आएगा? ऊपर आएगा अनुकूल कंडीशन की संख्या। अनुकूल कितनी है कंडीशन? चार आया एक बार, अपॉन में टोटल रिजल्ट कितने आए हैं? टोटल टोटल आ गए छः, क्योंकि एक ही पांसा है। टोटल कितने आ गए? सिक्स, तो वन बाई सिक्स हो गया। इसकी प्रायिकता क्या हो गई? वन बाई सिक्स। लेकिन यहाँ पे पूछा है चार संख्या नहीं आने की प्रायिकता, तो हम लोग क्या करेंगे? इसको वन में से माइनस कर देंगे। चार संख्या नहीं आने की प्रायिकता, देखो जब क्वेश्चन में पूछा है कि चार संख्या नहीं आने की प्रायिकता, जब चार संख्या नहीं आने की प्रायिकता, जब चार संख्या नहीं आने की प्रायिकता पूछा है ना, तो क्वेश्चन में क्या करेंगे? वन माइनस के वन बाई सिक्स कर देंगे। तो यहाँ से इसका आंसर आएगा फाइव बाई सिक्स। कितना आएगा? फाइव बाई सिक्स। यही इसका हो जाएगा आंसर। फाइव बाई सिक्स कौन से में? बी ऑप्शन में है, तो इसका हो जाएगा बी ऑप्शन। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में क्या पूछा है? एक पांसे को फेंका गया, एक पांसे को फेंका गया और दो का गुणा कर, करने पर आने की क्या संभावना है? दो का गुणा आने की क्या संभावना है? जब हम लोग एक पांसे को फेंकेंगे ना तो कितने बनेंगे? टोटल रिजल्ट बनेंगे कितने बनेंगे? सिक्स। सिक्स की पावर वन इक्वल सिक्स। अब कह रहा है कि दो का गुणा आएगा। इसमें देखो छः कौन कौन सी कंडीशन, one two three four five और सिक्स आ गई। अब इनमें से हमें ऐसी संख्याएं दे, देखनी है जिसमें दो का गुणा आने की, दो का मल्टीपल हो। देखो कौन कौन सी होंगी, क्वेश्चन में दिया है दो का गुणा, तो इनमें से तीन संख्याएं होंगी। देखो एक दो होगी, एक चार होगी, एक छः होगी। इसमें दो का मल्टीपल है दो और एक क्या है चार और दो छः, तो टोटल कितनी कंडीशन हो गई? तीन हो गई, एक दो और तीन। जब तीन हो गई तो यहाँ से हम लोग क्या निकाल लेंगे? प्रायिकता निकाल लेंगे। प्रायिकता, अभीष्ट प्रायिकता कितनी होगी? जब इसकी प्रायिकता कैलकुलेट करेंगे तो कितनी आएगी? तीन कंडीशन, एक दो तीन, टोटल ये अनुकूल परिणाम हो गए तीन। अब तीन के बाद में टोटल कितने हैं? देखो टोटल है छः परिणाम, कितने? छः। तो यहाँ से निकल के आएगी एक बटे दो।
तीन से छः कटेगा दो बार, तो एक बटे दो होगा इसका आंसर, द हो जाएगा। देखो एक बटे दो, यह क्वेश्चन भी एमपी पुलिस में आया हुआ है। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस प्रकार के क्वेश्चन ही पुलिस में पूछे जाते हैं। देखो यहाँ पे आप लोगों से क्या पूछा है, दो पांचों को एक साथ फेंके गए हैं, दो पांचे, जब दो पांच एक साथ फेंके गए हैं तो क्या संभावना है कि संख्याओं का कुल आठ आए, कुल योग क्या कितना आना चाहिए, आठ आना चाहिए। तो आपको क्या करना है, जब दो पांचों को एक साथ फेंकेंगे तो यहाँ पे टोटल, टोटल कंडीशन कितनी बनेगी, टोटल परिणाम बनेंगे सिक्स की पावर टू इक्वल थर्टी सिक्स। अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि संख्याओं का कुल आठ आना चाहिए योग, तो यहाँ पे आप लोग क्या करेंगे, देखो मान लो पहले वाले पांचे पे दो आए, दूसरे वाले पे छः आए, और मान लो पहले वाले पे छः आ जाए और दूसरे वाले पे दो आ जाए, उसके बाद में पहले वाले पे आ जाए तीन और दूसरे वाले पे आ जाए पाँच, तो देखो और यदि पहले वाले पे पाँच और दूसरे वाले पे तीन, और यदि दोनों पहले वाले पे भी चार आए दूसरे वाले पे भी चार आए, तो इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है कि संख्याओं का कुल योग कितना आए, कुल आना चाहिए आठ आना चाहिए। देखो छः और दो आठ हो रहे, छः और दो आठ, पाँच और तीन आठ, पाँच और तीन आठ और चार चार आठ। इस प्रकार से अनुकूल परिणाम कितने हो गए, जो कि संख्याओं का कुल आठ आ रहा है, ऐसी कंडीशन हो गई एक दो तीन चार और पाँच, इस प्रकार की कंडीशन हो गई पाँच। कितनी हो गई, पाँच कंडीशन, पाँच हो गई टोटल। इस प्रकार की पाँच कंडीशन हो गई, कितनी हो गई पाँच, अनुकूल परिणाम हो गए पाँच। कितने हो गए अनुकूल परिणाम पाँच, जो क्वेश्चन में पूछे गए हैं। अब इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, आप लोग क्या करोगे, P बराबर निकालोगे। जब P बराबर कैलकुलेट करोगे ना तो इसकी क्या संख्या, अनुकूल परिणाम अपॉन अनुकूल परिणाम हो गए पाँच, टोटल, टोटल कितने हैं थर्टी सिक्स, तो इसका आंसर आएगा फाइव अपॉन छत्तीस। क्या आएगा, फाइव अपॉन छत्तीस, पाँच बटे छत्तीस हो गया इसका आंसर, बी में मिल रहा है। ये क्वेश्चन भी पुलिस में आया हुआ क्वेश्चन है। अब इसके बाद में आपको चलना है अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में आप लोगों को क्या करना है, इसको देखो दो पांचों को क्या है फेंका गया है एक साथ, तो क्या संभावना है कि संख्याओं का कुल दस या उससे ज़्यादा आना चाहिए योग। तो आपको क्या करना है, जब दो पांचों को फेंकेंगे ना तो टोटल कितने बनेंगे, टोटल कंडीशन टोटल परिणाम आएंगे सिक्स की पावर टू इक्वल आएगा थर्टी सिक्स। कितना आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। अब इसमें क्या पूछा है कि संख्याओं का कुल योग आना चाहिए कितना, दस या दस से ज़्यादा। तो आप लोग क्या करोगे, देखो मान लो पहले पांचे पे आ जाए चार, दूसरे वाले पे आ जाए छः, दूसरे वाले पांचे पर क्या आ जाए छः। और मान लो यदि पहले वाले पे छः आ जाए, दूसरे वाले पे आ जाए चार। अब इसके बाद में पहले वाले पे आ जाए क्या पाँच और दूसरे वाले पे भी पाँच आ जाए तो दस हो गए। पाँच पाँच और पाँच होते हैं दस। अब कह रहा है कि दस या दस से ज़्यादा, दस की कंडीशन बन गई। अब दस से ज़्यादा वाली क्या बनेगी, देखो पहले वाले पे पाँच आ जाए और दूसरे वाले पाँचे पे आ जाए छः। यदि पहले वाले पाँचे पे आ जाए सिक्स और दूसरे वाले पाँचे पे आ जाए पाँच, तो छः और पाँच ग्यारह, पाँच और छः ग्यारह, क्योंकि दस से ज़्यादा। और एक और कंडीशन बनेगी, पहले वाले पे आ जाए छः और दूसरे वाले पे आ जाए छः, छः छः कितना होता है बारह, जो कि दस से ज़्यादा हो गया। इस प्रकार से यहाँ पे देखो टोटल कितनी कंडीशन बन गई, एक दो तीन चार पाँच और छः, छः कंडीशन बन गई। टोटल कितनी बन गई छः, अनुकूल कंडीशन बन गई छः। तो प्रोबेबिलिटी पी का मतलब है प्रोबेबिलिटी प्रायिकता, प्रायिकता बराबर क्या होता है छः। जो अनुकूल परिणाम है ना, जो क्वेश्चन में पूछा है कि संख्याओं का कुल दस या उससे ज़्यादा आए, यह कंडीशन है छः। कितनी है छः अपॉन टोटल कितनी है, टोटल होती है जब दो पाँचों को फेंकेंगे तो कितनी होती है थर्टी सिक्स होती है। कितनी थर्टी सिक्स। तो छः से थर्टी सिक्स छत्तीस कटा छः बार, कितनी बार कटा छः बार, तो इसका आंसर क्या होगा एक बटे छः होगा। कितना होगा एक बटे छः। इस हिसाब से इसका ऑप्शन हो गया डी, एक बटे छः। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है, दो पांचे एक साथ फेंके गए, जब दो पांचों को फेंका गया तो टोटल कंडीशन कितनी बनेगी, सिक्स की power two equal thirty six, thirty six. अब कह रहा है इसमें क्या कुल संख्या दस से ज़्यादा आए, कुल संख्या दस से ज़्यादा आना चाहिए हर बार। तो आपको देखो जब दस से ज़्यादा आए दो पांचों को उछालेंगे तो ऐसी कितनी कंडीशन बनेगी, देखो अभी चेक कर लेते हैं। तो देखो यदि पहले वाले पांचे पर पाँच आए और दूसरे वाले पे छः आए तो पाँच और छः ग्यारह, दस से ज़्यादा हो गया। अब यदि पहले वाले पांचे पे आए सिक्स छः और दूसरे वाले पे आए पाँच, तो ये छः और पाँच होता है ग्यारह, दस से ज़्यादा हो गया, ये कंडीशन भी फॉलो कर गया। और एक और कंडीशन, यदि पहले वाले पे आए सिक्स, पहले पाँचे पे आए छः और दूसरे वाले पे भी सिक्स आए, जब दोनों पाँचों को उछाले ना, पहले दूसरे दोनों पे कितनी आए सिक्स आए, तो इस प्रकार से टोटल कंडीशन कितनी बन गई देखो एक दो और तीन, तो इस प्रकार से कंडीशन बन गई तीन, जो दस से ज़्यादा आ रहा है।
अब यहाँ पे हम लोग क्या निकालेंगे, प्रायिकता निकालेंगे। प्रायिकता को कैसे दर्शाते हैं, पी से। तो पी बराबर जो क्वेश्चन में क्या पूछा है, कुल संख्या दस से ज़्यादा आए तो ऐसी कंडीशन, ऐसे परिणाम का अनुकूल परिणाम आ रहे हैं तीन। कितने आ रहे हैं, तीन। तो तीन अपॉन टोटल परिणाम होते हैं छत्तीस, जब दो पाँचों को उछालते हैं तो तीन अपॉन छत्तीस, और तीन से तीन एकम तीन और बारह बार हो गया कैंसिल, तो यह क्या आएगा, वन बाई बारह आएगा। तो इसका सही आंसर है डी, वन बाई बारह। चवालीस का होगा डी, वन बाई बारह। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस प्रकार का क्वेश्चन अवश्य आएगा पेपर में, यहाँ से प्रोबेबिलिटी से एक या दो क्वेश्चन जरूर आता है। देखो इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछ रहा है, दो निष्पक्ष सिक्के फेंके जाते हैं, दो सिक्कों को फेंका गया, तो मान लो कोई कॉइन है तो कॉइन पे क्या आने की प्रोबेबिलिटी रहती है, हेड या टेन। एक कॉइन होता है जब वन कॉइन, जब दो कॉइन होते हैं ना, दो कॉइन, जब दो कॉइन होते हैं ना तो इसकी क्या रहती है, मान लो या तो देखो हेड या हेड आएगा, हेड हेड आएगा, या उसके बाद में एक हेड आएगा या एक टेन आएगा, या पहला वाला टेन आएगा दूसरा वाला हेड आएगा, या दोनों क्या आएंगे, टेन और टेन आएंगे। या होते हैं चार, कितने देखो एक दो और तीन और चार, ये चार कंडीशन होते हैं, चार परिणाम होते हैं जब दो सिक्कों को, दो कॉइनों को उछाला जाता है। तो यहाँ पे देखो कंडीशन को कौन सा फॉलो कर रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा है, एक चित्त आने की प्रायिकता। देखो यहाँ पे एक चित्त होना चाहिए, हेड और टेन, चित्त और पट्ट होता है, हेड का मतलब होता है चित्त और टेन का मतलब होता है पट्ट। तो एक होना चाहिए, क्या होना चाहिए, कम से कम एक होना चाहिए इसमें क्या, चित्त। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो एक चित्त आए, क्या एक चित्त आए, केवल एक आना चाहिए। देखो एक कंडीशन यह होगी और दूसरी कंडीशन यह होगी, तो पहली और दूसरी, तो इस कंडीशन को कितनी, दो कंडीशन हो रही हैं टोटल, दो, टोटल कितनी कंडीशन हो रही हैं, दो। तो अब हम लोग क्या करेंगे, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है अनुकूल परिणाम। मानो क्वेश्चन में क्या पूछा, एक चित्त आने की, तो एक चित्त आ रही है कितनी, दो कंडीशन फॉलो हो रही है, एक इसमें क्या है दो बार आ रही है चित्त, हेड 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 और हेड दो बार आ रही है, तो यहाँ पे केवल एक ही पूछा है क्वेश्चन, एक चित्त, तो यह कंडीशन है दो, यह अनुकूल परिणाम कितने हैं दो, तो दो अपॉन और टोटल कितने हैं जब दो कॉइनों को, दो सिक्कों को उछालेंगे तो टोटल परिणाम है टू, या टू की पावर टू होता है। जब दो सिक्कों को उछालते हैं ना तो यहाँ से भी निकाल सकते हैं, तो कितना आएगा टू की पावर टू। तो टोटल है, जब दो सिक्कों को उछालेंगे तो टोटल परिणाम निकलेंगे चार। तो यहाँ से देखो दो एकम दो, दो दूनी चार, तो यहाँ से निकल के आएगी एक बटे दो। तो इसका आंसर होगा इस हिसाब से ए होगा। क्या होगा? ए ऑप्शन, एक बटे दो। अब इसके बाद में हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा है कि दो सिक्के हैं, दो निष्पक्ष सिक्के फेंके जाते हैं, एक घट आने की संभावना क्या है? दो घट है, दो, दो हेड आने की संभावना क्या है? क्या पूछा है? दो हेड, दो हेड आना चाहिए एक साथ। देखो तो जब दो सिक्कों को उछालेंगे तो टोटल परिणाम कितने बनेंगे? देखो टोटल परिणाम बनेंगे टू की पावर टू इक्वल फोर। अब इस यहाँ पे क्या पूछा है? दो घट, दो हेड आने की संभावना क्या है? देखो दो हेड केवल एक ही बार आएगा, एक हेड जब दोनों सिक्कों पे क्या है, दोनों बार हेड आए, दोनों सिक्कों पे हेड आना चाहिए, हेड हेड। तो ऐसे कितने होंगे, ऐसे रिजल्ट आएंगे, एक आएगा, एक ही बार आ रहा है, क्योंकि और बच्चे कुछ क्या होते हैं देखो, या तो दोनों टेन होते हैं, या एक हेड और एक टेन होता है, एक टेन और हेड होता है। यहाँ पे क्या दो बार हेड आ रहा है क्या? इन वाले परिणाम में नहीं आ रहा। इस कंडीशन को यह क्या नहीं कर रहा, फॉलो नहीं कर रहा, इसलिए यहाँ इनमें से कोई भी कंडीशन नहीं होगी। तो आप लोगों को अब क्या करना है, दो हेड आने की संभावना ज्ञात करना है। तो P बराबर अनुकूल परिणाम कितने हैं, दो बार हेड आ रहे हैं तो अनुकूल परिणाम हो गए वन, कितने हो गए वन, और टोटल कितने हैं चार, एक बटे चार। तो इसका इस हिसाब से आंसर क्या होगा, ए होगा, एक बटे चार, एक बटे चार, यही इसका आंसर है ए। इस प्रकार के क्वेश्चन काय में पूछे जाते हैं, एमपी पुलिस में पूछे जाते हैं। इसलिए आप सभी मित्र कॉइन और कॉइन वाले और डाइस वाले, सिक्के वाले, वो कॉइन और पांसे वाले दोनों, सिक्के और पांसे दोनों क्वेश्चन आप अच्छे से कर लें। इनमें से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा एमपी पुलिस के पेपर में। इसलिए हम लोग अब मिलेंगे अगली क्लास में आप लोगों की में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।